अगर कोई आत्मी चुपचाप है तो इसका मतलब वो बहुत ही कुछ कहना चाह रहा है लेकिन वो आपकी वज़े से नहीं बोल पा रहा है इसके दो कारण होते हैं या तो वो आपकी रिस्पेक्ट कर रहा है या फिर आपको अपने आगे बेवकुफ समझ रहा है लगतार लोगों की बाते सुनते सुनते आपका दिमाग उन बातों को स्विकार करने लगता है इसलिए जब भी लोग कहते हैं कि तुम कुछ भी नहीं कर सकते तो आप इस बात को अंसोना कर दो अपने बड़े सपने किसी को ना बताएं क्यों कि जादतर लोग नकरात्मक बात जिस महिला या पुरिश को पाना आपके लिए कठिन होता है वो आपको उतना ही अट्रेक्टिव लगता है जितना चाहदा आप उसके पीछे भागते हैं उसके प्रती आपके दिवान की उतनी ही जादा बढ़ती जाती है एक औरत जब अपने प्रेमी से face to face बात करती है तो उन्हें प्यार आता है या प्यार मिलने की feeling आती है वही पुरुष अपने पार्टने से ज़ादा emotional जुडाव महसूस करते हैं जब वो साथ-साथ कोई काम करते हैं या कोई खेल खेलते हैं या अलग-अलग बैठ कर बाते करते हैं लोग जब आपसे पूछते हैं कि आप क्या काम करते हो तब असल में वह हिसाब लगाते हैं कि आपको कितनी इज़त देनी है इसलिए आज के नव विवाओं को अपने कैरियर पर ज़ादा ध्यान देना चाहिए प्रेक्टिकल तौर पर मेहनद करने वाले को ज़ादा समझ हो जाती है बजाय सिर्फ बढ़ाई लिखाई करके टिगरिया हासल करने वालों से दो लड़कियों के बीच उतनी पक्की मिततता नहीं होती है जितनी दो लड़कों के बीच में होती है किसी रिष्टे में औरत हमेशा इस बात की उमीद करती है कि पूरुच उनसे लव व्यू उनकी तुलना में जादा बार बोले जादा सोचने से आप उदास महसूस करने लगते हैं और इस अवस्था में आपका दिमाग ऐसी समस्याएं पैदा करता है जो मौजूद ही नहीं है जब भी आप सफन लोगों की कहानिया पढ़ेंगे तो आप उन सभी लोगों में एक चीज कॉमन जरूर पाएंगे कि उन्होंने अपने परिवार और अपने रिष्टदारों से हटकर कुछ अलग फैसला किया होता है और उसी काम के इलावा उन्होंने दूसरा काम नहीं पूरे जरूर हो जाते हैं क्यूंकि पार-पार उसे पढ़ने की वज़े से हमारा अवजेतन मन उन बातों पर यकीन कर वही परिणाम देने लगता है यदि आप हर हाल में अपने गूल को पाना चाहते हैं तो आप उसके लिए कितनी भी प्रेक्टिस कर लो पर खुद से सैटिसफाइट नहीं हो पाओगे मचाख ही क्यों ना हो जो विक्ति अपने आपको गरीब बोलता है वो विक्ति वास्तम में कभी अमीर नहीं बन पाता बहुत गरीब और बहुत अमीर के बीच में भसा मिडल कलास इंसान कभी अपने खुशी और अपना दुख किसी दूसरे के सामने बया नहीं कर पाता सोते सोते अचानल आपके नीन खुल जाना यह दिखाता है कि जरूर आपने कुछ नया प्लान किया हुआ है और आपको जल्दी से वह काम खतम कर लेना चाहिए यह एक संकेत होता है लोग आपको सिरफ दो कार्णों की वज़े से ही पसंद करते हैं आप कितने सुन्दर हो या कितने काम्याब हो यदि कोई व्यक्ति गुसा है तो आप उन्हें ये मत कहो कि शान्त हो जाओ बलकि यह बोलो कि आपको पूरा अधिकार है इस पर गुसा होने का इस बात से वह व्यक्ति जल्दी शान्त हो जाएगा क्रोध इमानदारी से जुड़े मस्तिक के छेतर को जाकरक्त करता है जिस से सच्चाई सामने आती है इसलिए जब जगड़ा होता है तब गुसे में इनसान बहुत से रास उगल देता है